हेलो दोस्तों, diamond jewellery channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम ये Pendant बनाने जा रहे हैं। तो पहले हम इसका साइज ले लेते हैं, ठीक है। मेरा डायमंड साइज आ रहा है टू एम एम के हिसाब से आ रहा है और आउटर का one point seven, one point eight आएगा, ठीक है। मैंने बीस एम एम में डिज़ाइन को स्केल किया, ठीक है। अभी मैं एक टू एम एम का कॉलेट बना लेता हूँ। टू एम एम का एक सर्कल लिया, ठीक है। इसका सेंटर पॉइंट लेना है तो एरिया सेंटर एक कमांड है, उससे भी ले सकते हो। अगर आप सेंटर में बना रहे हो तो पॉइंट सेंटर में जीरो एंटर करके भी लिख सकते हो, ठीक है। अभी हमें इसका ऑफसेट देना है बाहर पॉइंट वन, अंदर पॉइंट वन, ठीक है। और मैं टॉप से थिकनेस रख रहा हूँ पॉइंट सिक्स, ठीक है। पॉइंट सिक्स, पॉइंट सेवन तक आप रख सकते हो। अभी इसको मैं एक्सट्रूड कर रहा हूँ, हाइट दे रहा हूँ सॉलिड का one point two M M, ठीक है। अभी हमें ऊपर के साइड में चैम्फर करना है तो मैं पॉइंट फोर का चैम्फर कर देता हूँ, ठीक है। अभी जेम लोडर से मैं टू एम एम का एक डायमंड लेके आता हूँ। इसको पॉइंट वन ऊपर मूव करते हैं। अभी ये पार्ट को मैं ग्रुप कर देता हूँ सिलेक्ट करके। अभी हमें प्रॉन्ग बनाना है तो हम फ्रंट व्यू से एक स्ट्रेट लाइन ले लेते हैं, लेके इसको पाइप कर लेते हैं। पॉइंट थ्री फाइव का रेडियस देना है, यानी पॉइंट सेवन का आपका पाइप हो गया, ठीक है। अभी ऊपर, ऊपर का पार्ट हमें फिलेट करना है तो हम पॉइंट टू का फिलेट दे रहे हैं, पॉइंट थ्री का भी दे सकते हो। इसका अगर पॉइंट सेवन का प्रॉन्ग है ना तो पॉइंट थ्री फाइव इसका हाफ होता है, तो हाफ से कम देना तो फिलेट हो जाएगा, हाफ से ज़्यादा दोगे तो फिलेट नहीं होगा, ठीक है। इसका हम एरे पोलर कर लिया प्रॉन्ग को। अभी एक मैं कॉपी कर लेता हूँ। अंदर क्या है, सात डायमंड का धागा है, ठीक है। अभी हमें आउटर प्रॉन्ग को डिलीट कर देना है, ठीक है। अभी इस पे हमें स्टेपिंग देना है। इसको मैं स्ट्रेट कर लेता हूँ ऊपर के साइड में। अभी हम साइड व्यू में चले जाते हैं, साइड व्यू से हमें स्टेपिंग देना है तो इसको नीचे ले लेते हैं, ठीक है। प्रॉन्ग को मैं स्ट्रेच कमांड यूज करके मैं नीचे का पार्ट थोड़ा एंड तक टच कर देता हूँ ताकि स्ट्रेंथ में मिले, ठीक है। अभी ये पार्ट को हमें रोटेट कर देना है, थोड़ा एंगल रोटेट कर देना है, ठीक है। तो अभी इसको हम एरे पोलर कर देते हैं छः का। प्रॉन्ग को भी, अंदर वाला प्रॉन्ग को भी हमें एरे पोलर करना है। तो ये मेरा सेंटर का धागा बन गया, ठीक है। अभी इसका हमें आउटर का धागा बनाना है। आउटर में मेरा बारह डायमंड है, ठीक है, बारह डायमंड का रो है, तो मैं वन पॉइंट सेवन का डायमंड बनाऊंगा, ठीक है। तो वन पॉइंट सेवन का एक कॉलेट बना लेते हैं पहले, ऑफसेट देते हैं पॉइंट वन बाहर अंदर, फिर बाहर से मैं पॉइंट फाइव का थिकनेस दे रहा हूँ। इसका हाइट भी देते हैं one point two M M, ठीक है। अभी अंदर चैम्फर कर रहे हैं पॉइंट थ्री, मैंने पॉइंट फाइव का टॉप से थिकनेस लिया तो पॉइंट टू छोड़ के बाकी का पार्ट आपको चैम्फर कर देना है, ठीक है। इसका भी प्रॉन्ग ले लेते हैं, इसका प्रॉन्ग देता हूँ मैं पॉइंट सिक्स का प्रॉन्ग देते हैं, बाहर वाला प्रॉन्ग, ठीक है। इसका लॉकिंग पॉइंट वन कर देते हैं, ठीक है। इसको मैं ग्रुप कर लेता हूँ। अभी क्लस्टर को लेके आते हैं, अभी इसको राइट व्यू में चले जाते हैं। राइट व्यू में इसको स्टेपिंग करना है और इसको भी एंगल में आपको रोटेट करना है। लॉकिंग ध्यान रखना, लॉकिंग हमारा पॉइंट वन ही रहेगा, ठीक है। अब इसको एक बार एरे पोलर करके देख लेते हैं। बारह का रोटेशन जाएगा। ये प्रॉन्ग को मैं अनग्रुप करके एक कॉपी करके मिड में लेता हूँ, ठीक है। अभी प्रॉन्ग को भी मैं रोटेट करता हूँ। कितना रोटेट करना है, बारह का था ना, तो three sixty by twenty four, तो ये मिड में आ गया। अभी ये प्रॉन्ग को थोड़ा एक साइज बड़ा दे देते हैं, ठीक है। ये मिड में है तो पॉइंट सिक्स की जगह पे मैं पॉइंट सेवन का प्रॉन्ग दे देता हूँ। ऊपर का पार्ट फिलेट करना है। अभी तो इसमें क्या देखा जा रहा है कि लॉकिंग मिल नहीं रहा है, तो हमें डायमंड का साइज एक साइज बढ़ाना पड़ेगा। तो मैं वन पॉइंट सेवन की जगह पे ये डायमंड का साइज मैं वन पॉइंट एट कर देता हूँ। थोड़ा स्केल करके मैं कर लेता हूँ वन पॉइंट एट, ठीक है। तो अभी इसको फिर से मैं एरे पोलर कर देता हूँ, बारह का रोटेशन, ठीक है। तो ये भी आउटर का बारह रो, बारह डायमंड का रो हो गया। अभी हमें बाकी का पार्ट बनाना है, आउटर पार्ट। तो ये देखो कि ये एक्चुअली डिजाइन राउंड है, ठीक है। तो ये शायद इमेज ड्रॉ करने में थोड़ा मिस्टेक हुआ होगा फोटो खींचने में, तो हम राउंड ही बनाएंगे, ठीक है। इमेज को मैं थोड़ा क्लस्टर के हिसाब से थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ साइज। अभी हमें आउटर का रो बनाना है, ठीक है, तो एक ही टू डी बनाना है, टू डी बना के उसको एरे पोलर करना है। ठीक है, इसको थोड़ा शेप ठीक कर लेते हैं। अब इसको मैं पॉइंट एट का ऑफसेट दे देता हूँ, पॉइंट एट का थिकनेस रखेंगे। अब इसको मैं एक बार एरे पोलर करके देख लेता हूँ। ठीक है, धागा को ऊपर लेते हैं, इसको एक बार एरे पोलर करके देख लेते हैं। ट्वेल्व का रोटेशन देते हैं। एक बार मैं इमेज ले, देख लेता हूँ इमेज में कितना रोटेशन। तो इमेज में यहाँ पे आपका चौदह पीस है, ठीक है, आउटर में। तो हमें चौदह का एरे पोलर करना है। ठीक है, इमेज को मैं हाइड कर देता हूँ। इसको मैं एक बार रिबिल्ड कर लिया, रिबिल्ड करके एरे पोलर कर देता हूँ चौदह का। ठीक है, अभी जो एक्स्ट्रा पार्ट है इसको मैं एक लाइन लेके ट्रिम कर देता हूँ। ठीक है, ये ट्रिम हो गया। अभी बाकी पार्ट मैं एक बार डिलीट करता हूँ, डिलीट करके ये ज्वाइन कर लेता हूँ ये पार्ट को, फिर इसको एरे पोलर कर देता हूँ। ठीक है, अभी ये टोटल पार्ट मैं ग्रुप करता हूँ। अभी हमें एक पैराबोलेट लेना है, तो टॉप से सेंटर जीरो एंटर, फिर फ्रंट व्यू से नीचे के साइड में डायरेक्शन देना है, डायरेक्शन देके फिर ऊपर के साइड में चले जाना है। ठीक है, इसका पैराबोलेट का हाइट ज़्यादा आता है तो हमें इसका पॉइंट्स ऑन करके या तो वन डी स्केल करके इसका हाइट थोड़ा कम कर देना है। ये हो गया। अभी टू डी को मैं इसके ऊपर प्रोजेक्ट करूँगा, तो ये मेरा प्रोजेक्ट हो गया। तो एक्चुअली मेरा ये डोम बन गया। ठीक है, फ्लैट कॉपी अभी डिलीट कर देता हूँ। अब एक ही पार्ट रखते हैं, एक ही पार्ट रख के बाकी पार्ट डिलीट कर देता हूँ। ठीक है, अभी इसमें हमें मॉड्यूलेशन देना है, तो हम पहले इसको रिबिल्ड कर लेंगे। रिबिल्ड करके इसका मॉड्यूलेशन देंगे। ठीक है, तो इसका पॉइंट्स ऑन करते हैं। ये वाला पॉइंट्स थोड़ा मेरा ऊपर जाएगा क्योंकि दूसरा साइड के दूसरा पार्ट यहाँ पे अंदर मर्ज होगा। ठीक है, यहाँ पे तो मुझे स्टेपिंग देना पड़ेगा। ये पार्ट मैं थोड़ा नीचे ले लेता हूँ। ठीक है, यहाँ पे शेप खराब हो गया, तो ये पार्ट का मुझे शेप यहाँ पे ठीक करना पड़ेगा।
ये पॉइंट्स मैं थोड़ा ऊपर ले लेता हूँ। तो मैं क्लस्टर को हाइड कर देता हूँ एक बार। हाइड करके यहाँ पे ये पार्ट में थोड़ा ऊपर लेना पड़ेगा, ठीक है। तो ये ऑलमोस्ट सेप ठीक है, इसको हम स्वीप टू कर देते हैं। स्वीप टू करके इसको सॉलिड बनाते हैं, तो ऑफसेट कर देते हैं। मैं पॉइंट एट या वन एम का आप थिकनेस रख सकते हो, ठीक है। इसके एक बार एरे पोलर करके देख लेते हैं, ये स्टेपिंग बराबर है, ठीक है। अभी हमें क्या करना है, ऊपर का मेटल पार्ट है तो ऊपर हम थोड़ा राउंड करेंगे, या तो आप फिलेट कर के कर सकते हो या तो मैं इसके ऊपर अलग से सेक्शन बना लूँगा राउंड। तो मैं दोनों साइड का डुप्लीकेट एज लिया, लेके मैं इसको रिवील कर लेता हूँ चार पॉइंट्स में, ठीक है। ये पॉइंट्स मैं ऊपर मूव करता हूँ तो ये आर्क लाइन जैसा आ गया मेरा। इसको एक बार फिर से रिबिल्ड कर लेते हैं, ठीक है। अब इसको हम स्वीप टू करेंगे, स्वीप टू रेल्स। तो ये ऊपर डोम सेक्शन हो गया। अभी टोटल सिलेक्ट करके ज्वाइन कर लेते हैं। अभी ये सरफेस फ्रॉम ये वाला कमांड, ठीक है, surface from two three four four H, तो ये मुझे पैक करना है, तो ये कमांड से आपका पैक हो जाएगा। तो ये सरफेस हो गया, दो एज होगा तो बन जाएगा, दो तीन चार, ठीक है। अब इसको ज्वाइन कर लेते हैं, ज्वाइन करके एक बार एरे पोलर करके देख लेते हैं। ग्रुप किया, ग्रुप करके एरे पोलर कर लेते हैं। फोर्टीन का रोटेशन देना है क्योंकि बाहर फोर्टीन का, का पार्ट था, फोर्टीन पार्ट था। तो अभी मैं बाकी पार्ट लेके आता हूँ, ठीक है। अभी स्टेपिंग और थोड़ा बनाना पड़ेगा, या तो मुझे क्लस्टर ऊपर लेना पड़ेगा, नहीं तो आउटर का मेटल पार्ट थोड़ा नीचे लेना पड़ेगा, ठीक है। तो ये मेरा सेंटर का पार्ट बन गया। अभी हमें लूप बनाना है, Pendant है तो लूप बनाना है। तो पहले मैं एक करी बना लेता हूँ, करी का 1.2 का गैप देता हूँ बीच में, फिर पॉइंट एट का करी बनाता हूँ, यानी पॉइंट फोर का भी ऑफसेट देना है, फिर ये आउटर कर्व को पॉइंट फोर का पाइप कर देना है, ठीक है। तो ये करी बन गया। अभी हमें लूप बनाना है, करी को मैं ऊपर मूव कर देता हूँ, ठीक है। ये Pendant के पार्ट, Pendant पार्ट के साथ रहेगा। अभी हमें लूप बनाना है, तो मैं एक चार एम एम का सर्किल लेता हूँ, एक सिक्स एम एम का सर्किल लेता हूँ, ठीक है। अभी चार एम एम का सर्किल को मैं राइट साइड में मूव करता हूँ, क्वाड सिलेक्ट करके क्वाड टू क्वाड टच कर देता हूँ। इसका पॉइंट्स ऑन करते हैं, इस सेंटर वाला पॉइंट्स को मूव करते हैं, ठीक है। तो ये ऐसे में ड्रॉप शेप बनाते हैं, ठीक है। अभी हमें अप्रॉक्स शेप मिल गया। अभी हमें इसका मैनुअली हम इसका लूप का टू डी ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है।
तो हाफ तक ही ड्रॉ करना है। ड्रॉ करके मैं इसको यहाँ पे मैं थोड़ा शेप ठीक कर लेता हूँ, इसको और थोड़ा नीचे ले लेता हूँ। ये शेप ठीक हो गया। मैं अभी इसको तो एक कट प्लेन लेके मैं हाफ पार्ट से डिवाइड कर देता हूँ, ठीक है। अब इसको मिरर कर लेते हैं, ठीक है। मिरर करके ज्वाइन कर लेता हूँ। अब पॉइंट्स ऑन करते हैं, सेंटर का पॉइंट डिलीट करता हूँ। ये शेप मुझे थोड़ा ख़राब लग रहा है, इसको थोड़ा सा राइट साइड में मूव करता हूँ, ठीक है। यहाँ पे भी मैं इसको सेंटर पॉइंट डिलीट करता हूँ। तो ये मेरा लूप का शेप बन गया, ठीक है। इसको मैं पॉइंट एट का ऑफसेट देता हूँ एक। अभी मैं ओपनिंग कितना है देख लेता हूँ। मैं तीन एम एम का ओपनिंग रखूँगा, ये टू पॉइंट सेवन सेवन है, तो इसको थोड़ा सा मैं स्केल करके बड़ा कर लेता हूँ, ठीक है। अभी एक बार पॉइंट एट का ऑफसेट दे के देखता हूँ, तो ये मेरा थ्री पॉइंट वन है, तो ये काफ़ी है तीन एम एम ओपनिंग, ठीक है। तो अभी हमें इसको सॉलिड बनाना है, तो एक्सट्रूड करता हूँ बोथ साइड वन एम एम, यानी टू एम एम का मैं थिकनेस दे रहा हूँ। अब इसको टेपर करेंगे, तो पहले मैं इसको फिलेट कर लेता हूँ, ठीक है। पॉइंट थ्री का फिलेट देता हूँ, ये फिलेट हो गया। अभी हमें इसको टेपर करना है, तो टॉप व्यू में चले जाते हैं, के जेड लेते हैं, बाउंडिंग बॉक्स सी प्लेन। अभी एक्स वाई और जेड टू टू पॉइंट देना है, ठीक है, दो दो पॉइंट देना है। नीचे का पार्ट मैं थोड़ा स्केल करके टेपर कर देता हूँ, ठीक है। तो ये मेरा टेपर हो गया। अभी मैं इसको ऊपर मूव करता हूँ, करी लेके आते हैं, ठीक है। ये करी के अंदर घुसेगा नहीं लूप, लूप का चौड़ाई ज़्यादा है, तो क्या करेंगे यहाँ पे मैं कट प्लेन लेता हूँ, लूप का ये पार्ट मैं काट के वहाँ पे पॉइंट एट का पाइप डाल देंगे, ठीक है। तो ये पार्ट को मैं बुलियन स्प्लिट कर देता हूँ कट प्लेन से। बुलियन स्प्लिट नहीं हो रहा है तो मैं क्या करता हूँ, बुलियन डिफरेंस कर देता हूँ। तो इसको मैं सॉलिड बना लेता हूँ कट प्लेन को, इसको एक्सट्रूड कर लेता हूँ ऊपर के साइड में, ठीक है। ये सॉलिड बना लिया। अभी मैं बुलियन डिफरेंस कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये कट हो गया। अभी हमें एक पॉइंट एट का सर्किल लेना है, पॉइंट एट या वन एम एम भी ले सकते हो। इसको एक्सट्रूड कर देता हूँ ऊपर के साइड में, ठीक है। ठीक है, अभी ये पार्ट ग्रुप कर लेते हैं। अभी मैं बाकी का पार्ट लेके आता हूँ। ये अभी इजीली ये करी के अंदर घुसेगा।
ठीक है, तो ये मेरा लूप भी बन गया। तो इसको एक बार बैक साइड में रोटेट करके देख लेता हूँ। बैक साइड में मेरा फ्लैट है तो ये बैक साइड भी मैं फिलेट कर देता हूँ। ठीक है, पॉइंट थ्री का फिलेट देते हैं, एज को एक ही पार्ट में करते हैं, करके मैं एरे पोलर कर देता हूँ। फिर से एक बार अनग्रुप कर लेते हैं। ठीक है, एक बार एरे पोलर कर देते हैं। ठीक है, तो ये मेरा Pendant बन गया। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स करके बताना, एंड अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना।